तो गाइस फाइनली जो है बुलट 350 भी आचुकी है इससे पहले क्लासिक मदब जो है कंपनी ने नई अपडेट किया था आज की वीडियों बताऊंगा कि इस नई बुलट 350 में क्या चीज जो है कंपनी ने चेंज किया है यहां पर ना तीन वेरिंट्स के अंदर में कंपनी न पर चेंज कर दिया है military red और military black color से उन वो आप लोग को मिलेंगी उनके अंदर क्या है आप लोग सिर्फ फ्रेंट में डिस ब्रेक मिलेगा रियर में उनके अंदर में आप लोग को डिस ब्रेक नहीं पढ़ते हैं बाकि जो वे मैरून है और जो स्टेंडर्ड है इनका प्राइज बिल्कुल सेम ही याँ पर पढ़ते हैं अगर आप इस बाइक को लेना चाहते हैं तो यह है ओडिसी ओटोमोबिल और जो इनका कॉंटेक नमबर है नीचे स्क्रीन पर मैं शोग कर दूँगा फिल कंप्लीटली बाइक जो यहाँ पर चेंज कर दी गई है 350 CC का इंजन है जो कि क्लासिक के अंदर में आता है 20.2 बहप निकालता है 27 अनम का टॉर्क जो है निकालके आप लोग को देता है इस बाइक के अंदर में 160 mm का आप लोग को ग्राउंड क्लेरन्स मिल जाता है और जो सी आप लेलो चाहे निचे वाड़ा वेरिंट आप लेलो पहले क्या था जो यह डिस ब्रेक था ना वो आपको लेफ्ट सैड के साथ मिलता था पर अब जो है यह राइट सैड में आता है बाइवरी के डिस ब्रेक यहाँ पर मिल जाते है और 300 mm का जो है इस बाइक के अंदर में डिस ब्रेक मिलता है यह बाइक जो है शिरब आपको इन स्पोक्स के साथ ही मिलेगी अलोई विल्स जो है इस बाइक के अंदर में आएंगे और C8 के जो है बाइक के अंदर में टायर लगे हुए है यहाँ पर 19 है और 18 इंज का बाइक के अंदर मिलता है टेलिस्कोपिक सस्पेंशन है और यहाँ पर पूरा मेटल का यूज मिलेगा headlamp जो है बाइक के halogen bulb के साथ में मिलते हैं इंडिकेटर भी halogen bulb के साथ में मिलते हैं जो ये बाइक है 13 लीटर की fuel tank capacity के साथ में आती है और वही है डाई से 3 लीटर जो है इस बाइक के अंदर में reserve में fuel रहते है tank, mudguard ये सारी चीज जो है बाइक ही completely change कर दी गई है जो bike के tank के अंदर और जो से side में है न ये पहले जैसी retro look रखी गई है मतलब यहाँ पर कोई sticker नहीं लगा रहा है वही 3D type का rolling field दिया हुए और यहाँ पर bullet thrift लिखा हुए न ये भी पूरा 3D style में लिखा हुए बट ये वाला panel है ये इसका यहाँ पर plastic में मिलता है इवन जो इसकी exhaust pipe है वो भी change कर दी गई है जो इसका black gold आता है वो किस तरीके से है वो आप लोग को old black color के अंदर ही मिलता है वो वीडियो भी आपको मेरे चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी बाकि मेरून कलर न ये भी देखने में काफी बढ़ियास लग रहा है टेल लेंप इस बाइक की वो हैलोजन बाल्ब के साथ मिलती है और जैसे आप इसका यह वाड़ा पार्ट ना अधूर रह से लगए का मतलब जो इतना सा पार्ट है मड़गार्ट छोटा नहीं है बट यहां निच्छे की तरफ में क्याएगी बाई नंबर प्लेट नंबर प्लेट लगें तो निच्छे की तरफ में थोड़ा सा एक्स्टेंशन सा जाएगा फिर यह पूरा वराबर सा यह हो जाएगा पिछे वाड़ा मटगार्ड भी इसका मैटल में ही आप लोग को मिलते हैं पिछे की तरफ में यहां पर ग्रैब्स भी द दे रखे वाई यहां पर पिछे दोनों तरीकेस दे रखे वाई आप लोग को फाइव स्पीड गेरवोक्स के साथ में जो एक बाइक आजएगी और इसके अंदर में असिस्ट एंड स्लिपर क्लच जो है नहीं मिलेगी जो इसके मीरर से हैं वो यहां पर क्रोम के अंदर में दिया हुआ है इन्फोर्मेशन जो आपकी सेट रिसेट हैं इसे होगी आपकी जो रिजर में रहेगी तब यह शो करता है और यूएस भी जो है इसके अंदर मिल जाते जो कि यहां पर दिगए आपने फोन चार्जिंग करने के लिए पकी साइड में हैड्लैम के लिए बटन बटनीटा पर आपको इसके अंदर में किसी के अंदर में भी आप लोगों किक जो है यहां पर नहीं मिलेगी जैसे कैलीपर जो दे रखेंड है न वूँआ पर इसके शिल और फिनिश के साथ में दिये गए पहले बस्की स्टाइट की शोइस मिल जाती थी और अप एसिक बिल्कुल परफेक्ट सी है और शीट की जो कुषनिंग है वो भी यहां पर बढ़िया सी हो चुके है उस पुरानी वाली के अंदर के अंदर जो सीट थी थी बट इसके अंदर में यूँ है बिल्कुल कमफर्टेवल सी सीट है रहे पर की भी और जो पीछे पिलियन बैठेगा काम जोनों दो यह हो आखर को हिए यह क्लासिक के अंदर में एक जोर साउंड है ना वह ही जो है इस बाइक यह छुक्क है मि्ट्यों में फीन में थोड़ा जोड़ा किन दीफ्रेंस ऌसींदर हो चुक्व क्स तो उसी तरीके की शा दर्वी physiology के बिल्कुल बुरी तरिक impact उतेगी इसेद्ट два फटत अब जो है इस के अंदर में बाइक के अंदर में बहुत ज़्यादा कम हो चूकति रफाइन्मेंट क्युक्छ in ए रफीनी इस के की अंदर में काफि होच की है और डवल स्टेंड में लगाना वए DO कि यह इतना को में बहुत ज्यादा जोर सा नहीं लगाना पड़ा मुझे इस बाइक को डबल स्टेंड पे लगाने के लिए यूँ है बिलकुल असानी से इस बाइक को डबल स्टेंड पे लगाया गया है तो कामफ़ार्ट भी अच्छा हो गया और मुझा लूख कुछ पुरा तो पांच चार और पांच तीन के लिए थोड़ा पैर में दिक्कत आएगी बस और फिर राइड तो कर सकते हैं को राइड में कोई दिक्कत नहीं है बट जैसे कि पहले बाद यह से कदर कंपेर करेंगा तो उसकी सीट थोड़ी सी लाड़ की और इसकी सीट सोफ है सबसे इस वीडियो में वीडियो पसना है पर लाइक करना चैनल नहीं तो सबस्क्राइब करना बबाए